हर पल हम जीवन का उस समन आते हैं और हर पल किसी ना किसी त्योहार की तरहें जीते हैं। इसलिए हमारा देश व्रतों और त्योहारों का देश है। वामन पुराण में करवा चौथ की व्रत का वर्णनाटा है। करवा चौथ व्रत को रखने वाली इस्त्रियों को सुभसनान आदी के बाद आचमन करके पती, पुत्र, पौत्र तथा सुख स्वाभागय की इच्छा का संकल्प लेकर इस व्रत को करना चाहिए। करवा चौथ के व्रत में शिव, पार्वती, कार्तिके, गनेश तथा चंद्रमा का पूजन करने का विधान है। करवा चौथ के इस शुभवसर पर सुनिये हमारा पौटकास्ट। करवा चौथ के इस शुभवसर पौटकास्ट।